Hello friends, welcome to my YouTube channel Sonam's kitchen corner में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग दाल के क्रिस्पी क्रंची मंगौड़े। ये एकदम चटपटे और स्पाइसी मंगौड़े हैं। आज आप इसको एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। आपको मैं एक बार दिखाती हूँ, ये एकदम कितने करारे बने हुए हैं। देखिए एकदम क्रिस्पी करारे। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं हम। इसके लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी धुली हुई मूंग की दाल ली है और एक कटोरी छिलके वाली दाल ली है। सबसे पहले हम इसको एक घंटे के लिए भिगो कर रखेंगे। एक बाउल में हम दोनों दाल को एक एक कर कर डालेंगे और दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेंगे। इस तरह से इसको पानी डालकर अच्छे से धोइएगा, क्योंकि इसमें जो पाउडर वगैरह होते हैं उसको निकालना ज़रूरी होता है। अच्छे से धोकर इसको हम एक घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। आप इस तरह से इसमें दोनों तरह की दाल डालकर बनाइए, क्योंकि मूंग की दाल के जो छिलके होते हैं उसमें प्रोटीन की मात्रा अच्छी होती है, जो हमारे हेल्थ के लिए अच्छी रहती है। दाल को हमने दो से तीन बार धो दिया है। अब इसमें हम एक गिलास पानी डालकर एक घंटे के लिए रख देंगे, जिससे कि हमारी दाल अच्छे से फूल जाए। देखिए एक से डेढ़ घंटा हो चुका है, दाल भी हमारे से अच्छे से फूल चुकी है, दाना भी हमारा एकदम अच्छे से फूल चुका है। चलिए इसके लिए हम सबसे पहले वेजिटेबल को कट करेंगे। इसके लिए हमने एक सबसे पहले आलू लिया है। कच्चे आलू को हम अच्छे से छीलकर साफ़ कर लेंगे और इसके छिलके भी हटा देंगे साइड से। एक बाउल में हमने पानी लेकर आलू को इसमें काटना है, जिससे कि हमारा आलू काला ना पड़े और पानी में अच्छे से भीगा रहता है। आलू को इस तरह से आप पीसेस करिए और इसके पतले पतले बारीक बारीक पीसेस कर लीजिए। इस तरह से इसे कट करिए आप। पतले पतले आलू काटने से जब ये सिकते हैं तब एकदम क्रिस्पी बनते हैं। ठीक है, सारे आलू को हमने इस तरह से काट लिया है। इसी तरह हम इसमें हरा धनिया, हरी मिर्च और अदरक को भी महीन महीन काट लिया है। आलू भी हमारे कट कर रेडी रेडी हो चुके हैं। अब सबसे पहले हम अपनी दाल को एक मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। पानी ना डालें भी आप दाल में, इस तरह से आप दाल को निकाल कर डालिए। मंगौड़ी की दाल हमें एकदम गाढ़ी पीसनी होती है और इसको ज़्यादा महीन ना पीसें, हल्का हल्का दरदरा पीसना है इसको। और बस दो चम्मच पानी डालेंगे और अच्छे से पीस लेंगे। देखिए दाल भी हमारी पिस चुकी है। इस तरह से आपको दाल को गाढ़ा रखना है। अब इसको हम एक बर्तन में खाली करेंगे।
देखिए, आप देख सकते हैं, दाल को आप दरदरा पीसिए। अब इसमें हम हरा धनिया डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे और अदरक डालेंगे। अब इसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने आधा चम्मच नमक डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर डालेंगे। इससे इसमें एक अच्छा टेस्ट आता है। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हम इसमें जो हमने आलू के पीसेस काटे थे उसको भी डालेंगे। इसको आप पानी से अच्छे से निकाल लीजिए और इस तरह इसमें डाल दीजिए। आप आलू की क्वांटिटी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। इसको भी हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे कि हमारा मसाला अच्छे से इसमें सेट हो जाए। चलिए, हमारा बैटर भी रेडी हो चुका है। एक कढ़ाई में हम सबसे पहले सरसों का ऑयल डालेंगे। दाल की मंगोड़े सरसों के तेल में एक अलग ही टेस्ट देती हैं। तेल को भी आप अच्छे से गर्म कर लीजिए और इस तरह इसमें अपने पकौड़ों को थोड़ा थोड़ा कर कर डालिए। गैस के फ्लेम को भी आप हाई रखिएगा। डालते समय आप गैस के फ्लेम को हमेशा हाई रखिए, जिससे पकौड़े इसमें बिखरते नहीं हैं और एक अच्छा क्रिस्पीपन आता है। इसी तरह से हम थोड़े मंगोड़े एक बार में डालेंगे। आलू और दाल मिक्स होकर जो एक टेस्ट देते हैं, उसका एक मज़ा ही अलग आता है। इस तरह से हमने सारे पकौड़े इसमें डाल दिए हैं। अब इसको हम एक बार चेंज करते हैं। गैस के फ्लेम को अभी आप हाई रखिएगा। हल्का सा सेकने के बाद गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इस तरह से आप चेंज करिए। हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसको हम एक बार फिर से चेंज करते हैं। इसी तरह से आप उलट पुलट करके मंगोड़ों को सेक लीजिए। आपको देखने में ही लगेगा कि ये हमारे एकदम क्रिस्पी क्रंची बने हैं। मंगोड़े के साथ जो आलू का टेस्ट आता है, उसका तो जवाब ही नहीं, एक गजब का टेस्ट आता है। देखिए मंगोड़े भी हमारे एकदम क्रिस्पी हो चुकी है। बस एक दो सेकंड में ही हमारे मंगोड़े सिकने पर आ चुके हैं। मंगोड़े हमारे सिक कर रेडी है। इसको हम एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए आप इसमें देख सकते हैं आलू और दाल अलग अलग सब पता चल रहा है मंगोड़े में। चलिए अब इसकी हम प्लेटिंग करते हैं।
आप इसको चाय के साथ या सादा ऐसे या ग्रीन चटनी धनिए के साथ खा सकती हैं। आप इसको एक बार ऐसे ही सादा ही खाकर देखिए, एकदम कुरकुरे बने हुए हैं। अगर आपको आज मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा आपको आज मेरी रेसिपी कैसी लगी। इसी तरह से आप मेरे चैनल पर आते रहिए और नई नई वीडियो को देखते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.